दोस्तों, आज हम इस वीडियो में एक ऐसा यूनिक प्रोडक्ट के बारे में बात करेंगे जो कि इसके अंदर जो केमिकल कंपोजिशन है वो आप लोग यूज तो करते हैं लेकिन अलग-अलग से करते हैं, लेकिन इस प्रोडक्ट के अंदर उस दोनों कंपोजिशन को मिक्स करके काफ़ी अच्छा से बनाया गया है और इसका जो रिजल्ट है वो उससे बहुत ही अच्छे कई गुना ज़्यादा निकल के आ रहा है। तो ये जो प्रोडक्ट है दोस्तों, ये जैसे कि मेरे हाथ पर आप लोग देख पा रहे हैं, ये है biostadt कंपनी का, जो कि bioclaim pro नाम पे आप लोगों को मार्केट में अवेलेबल हो जाएगा। तो आखिर इसके अंदर क्या ऐसा कंपोजिशन दिया गया है या फिर इसके अंदर क्या खास बात डाला गया है, या फिर इसको हम लोग कब, कैसे और कितने मात्रा में यूज कर सकते हैं, इसका प्राइस भी कितना होता है, तो पूरी जानकारी आज हम bioclaim pro के बारे में ही जानेंगे। और हाँ, अगर हमारे इस चैनल पर पहली बार आ रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि हम इस चैनल पर ऐसे न्यू न्यू वीडियो डालते रहते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले बात कर लेते हैं bioclaim pro क्या है। bioclaim pro एक biostadt कंपनी का न्यू प्रोडक्ट है, मतलब न्यू प्रोडक्ट नहीं, लगभग छह सात महीना हो गया है, लेकिन मेरे पास जैसे कि आया नहीं था इसलिए हमने इसका वीडियो भी नहीं बनाया था, क्योंकि इसका रिजल्ट भी नहीं मिला था। तो ऑलरेडी मेरे हाथ में आ गया है, जैसे कि यहाँ पर आप लोग देख पा रहे हैं, और मैंने इसका रिजल्ट भी देख लिया है। इसका जो रिजल्ट है वो काफ़ी शानदार आ रहा है। तो bioclaim pro एक कॉन्टैक्ट इंसेक्टिसाइड है और ये एक ब्रॉड स्पेक्ट्रम है, यानी कि एक से ज़्यादा इल्लियों को एक साथ में कंट्रोल करता है और इसलिए ब्रॉड स्पेक्ट्रम बोलते हैं। और ये कॉन्टैक्ट इंसेक्टिसाइड होने के कारण इसका जो रिजल्ट है वो तुरंत आ जाता है। इल्लियों के संपर्क में जैसे ही दवा लगता है वो तुरंत रिजल्ट दिखा देता है। तो कॉन्टैक्ट होने के बावजूद भी इसका जो रिजल्ट है वो लॉन्ग लास्टिंग तक देता है और काफ़ी अच्छा देता है। तो चलिए जानते हैं कि इसके अंदर आखिर क्या ऐसा केमिकल कंपोजिशन दिया गया है। तो इसके अंदर आप लोगों को कंपोजिशन तो वही पुराना वाला ही है, लेकिन इसको एक साथ में दोनों को मिक्स किया गया है। तो इसके अंदर आप लोगों को दोस्तों इमामेक्टिन बेंजोएट 1.5% और उसके साथ साथ प्रोफेनोफॉस जो कि 35% WDG formulation में देखने को मिलता है। WDG formulation के मतलब वाटर डिस्पर्सेबल ग्रेन्युल्स होता है, जो कि पानी में डालने से ये तुरंत घुल जाता है। तो ये जो प्रोडक्ट है दोस्तों, इस प्रोडक्ट के अंदर दोनों कंपोजिशन है, जो कि सिंगल सिंगल कंपोजिशन वाला तो बहुत सारे प्रोडक्ट है, जैसे कि biostadt कंपनी का बायोक्लेम है, या फिर आप लोगों को प्रोफेनोफोस भी बहुत सारे कंपनी के पास है। तो दोनों को मिक्स करके अभी तक कोई भी कंपनी के पास नहीं था, सिर्फ दो तीन कंपनी के पास ही है, जो कि जैसे कि परिजात इंडस्ट्रीज का ब्लैक्टिन नाम पे आप लोगों को मिल जाएगा, या फिर आप लोगों को सुमिटोमो केमिकल कंपनी का कार्को नाम पे भी आप लोगों को मिल जाएगा। और ज़्यादातर ये जो प्रोडक्ट है दोस्तों, ये दूसरे कंपनी के पास नहीं है। तो ये प्रोडक्ट आप लोग यूज कर सकते हैं, काफ़ी बेस्ट रिजल्ट दिखा देता है। तो चलिए जानते हैं कि इस प्रोडक्ट का मोड ऑफ एक्शन क्या होता है, यानी कि ये फसल के ऊपर कैसे काम करता है। तो जैसे कि आप लोगों को पहले बता चुके हैं कि bioclaim pro एक कॉन्टैक्ट इंसेक्टिसाइड है और कॉन्टैक्ट इंसेक्टिसाइड होने के कारण इसका रिजल्ट जो है वो काफी अच्छा तुरंत दिखा देता है।
और इसके अंदर आप लोगों को दोस्तों ओविसाइडल एक्शन भी देखने को मिलता है। ओविसाइडल एक्शन यानी कि क्या होता है, जो भी इल्लिया अंडे स्टेज पर होता है उस स्टेज को भी ये मारता है। यानी कि अगर किसी भी फसल में इल्लिया होने से पहले अंडे देता है तो ये प्रोडक्ट उसको भी मार देता है। तो वो तो करता ही है, उसके साथ साथ लार्विसाइडल एक्शन पर भी काम करता है। यानी कि जब अंडे से लार्वा निकलता है और उस लार्वे स्टेज पर जब इल्ली होता है उस स्टेज पर भी ये काम करता है। उसके साथ साथ प्रोफेनोफॉस होने के कारण स्टोमच एक्शन पर भी काम करता है, यानी कि इल्लियों के पेट के अंदर जाके उसको मार देता है। इस तरीके से भी ये काम करता है। उसके साथ साथ इसके अंदर और एक खास बात दिया गया है जो कि ट्रांसलेमिनर एक्शन बोला जाता है। ट्रांसलेमिनर एक्शन यानी कि पहले से आप लोगों को बहुत सारे वीडियो में बता चुका है, फिर भी आप लोगों को बता देते हैं। ट्रांसलेमिनर एक्शन यानी क्या होता है, ज्यादातर आप लोगों को इल्लिया या फिर जो सकिंग पेस्ट यानी कि रस चूसक कीट होता है वो पत्ते के निचली सतह पे रहता है और पत्ते के निचली सतह पे ज्यादातर दवा पहुंच नहीं पाता है। ट्रांसलेमिनर एक्शन होने के कारण पत्ते की निचली सतह पे भी दवा पहुंच जाता है। तो इतने सारे स्टेज पर भी या फिर इतने सारे एक्शन पर ये काम करता है और इसलिए इसका जो रिजल्ट है वो बहुत ही शानदार दिखा देता है। तो चलिए जानते हैं कि इसको अगर हम लोग कौन कौन सी फसल पर प्रयोग करेंगे तब अच्छा रिजल्ट देखने को मिलेगा। तो वैसे तो आप लोग इसको किसी भी फसल पर यूज कर सकते हैं, बहुत ही शानदार रिजल्ट देखने को मिलेगा। चाहे कोई भी फसल में आप लोग स्प्रे कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। तो चलिए बात कर लेते हैं bioclaim pro को हम लोग कौन कौन सी इल्लियों को मारने के लिए यूज कर सकते हैं। तो दोस्तों इसको अगर आप लोग कोई भी सकिंग पेस्ट यानी कि रस चूसक कीटों को मारने के लिए यूज करना चाहते हैं तो आप लोग कर सकते हैं, अच्छा रिजल्ट मिलेगा। जैसे कि अगर बात किया जाए एफिड या फिर जो थ्रिप्स होता है या फिर वो जेसिड्स होता है या फिर व्हाइट फ्लाई होता है, सभी सकिंग पेस्ट के ऊपर अच्छा रिजल्ट मिलेगा। उसके साथ साथ अगर आप लोग इसको बोरार के ऊपर यूज करना चाहते हैं तो उसके ऊपर भी शानदार रिजल्ट मिलेगा। जैसे कि पॉट बोरार होता है, फ्रूट बोरार होता है, तो ये सारे के ऊपर अच्छा रिजल्ट मिलेगा। उसके साथ साथ आप लोगों को बता देते हैं कॉटन में अगर आप लोग पिंक बॉल वॉर्म को कंट्रोल करने के लिए यूज करना चाहते हैं तो आप लोग उसके ऊपर भी यूज कर सकते हैं, अच्छा रिजल्ट मिलेगा। उसके साथ साथ अभी जैसे कि मक्के का सीजन चल रहा है तो मक्के के लिए फॉल आर्मी वॉर्म को अगर आप लोग कंट्रोल करना चाहते हैं तो फॉल आर्मी वॉर्म को भी ये काफी अच्छी तरीके से कंट्रोल करता है। तो इस तरीके से अगर आप लोग इस इल्लियों को कंट्रोल करने के लिए इस प्रोडक्ट को यूज करते हैं तो बहुत ही शानदार रिजल्ट आप लोगों को देखने को मिल जाएगा। तो चलिए बात कर लेते हैं कि आखिर इसको हम लोग कब, कैसे और किस तरीके से यूज कर सकते हैं। तो इसको अगर आप लोग यूज करना चाहते हैं तो फसल का किसी भी स्टेज पर आप लोग यूज कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो इसका जो डोज है वो आप लोगों को दो ग्राम पर लीटर के हिसाब से रखना है, यानी कि अगर आप लोगों का पंद्रह लीटर का पंप है तो आप लोग उसको तीस ग्राम डालिएगा, तभी आप लोगों को अच्छा रिजल्ट देखने को मिलेगा। लेकिन हाँ, इसको आप लोग शाम को समय ही स्प्रे कर लीजिएगा, तभी आप लोगों को अच्छा रिजल्ट देखने को मिलेगा। तो चलिए बात कर लेते हैं कि इसका आखिर रिजल्ट टाइम कितना दिन का होता है।
तो अगर आप लोग इसको बोरर के ऊपर स्प्रे करना चाहते हैं तो आप लोगों को लगभग छह से सात दिन ही रिजल्ट देखने को मिलेगा। और अगर सकिंग पेस्ट का रिजल्ट की टाइम बात किया जाए तो सकिंग पेस्ट को ये लगभग आठ से दस दिन तक कंट्रोल करके रखता है। तो इतने अच्छा रिजल्ट आप लोगों को देखने को मिलता है। अब बात कर लेते हैं इसका प्राइस के ऊपर, क्योंकि मार्केट में प्राइस ही मेन चीज होता है। तो प्राइस दोस्तों आप लोगों को बता देते हैं, अलग-अलग मार्केट पर अलग-अलग प्राइस होता है। जैसे कि हमारे इधर जो ये पैकेट मिल रहा है आप लोगों को, ये डेढ़ सौ ग्राम का फाइल है और डेढ़ सौ ग्राम का जो फाइल है वो हमारे इधर साढ़े चार सौ रुपये के आसपास मिल रहा है। बाकी आप लोगों के उधर कैसा रेट में मिल रहा है आप लोग नीचे कमेंट करके मुझे जरूर से बताइएगा, ताकि मुझे भी पता चले कि कहाँ से कितना रेट यहाँ पर मिल रहा है। तो इस तरीके से दोस्तों इस प्रोडक्ट को बनाया गया है, आप लोग किसी भी फसल पर इसको यूज कर सकते हैं और अच्छा रिजल्ट ले सकते हैं। तो इस वीडियो में bioclaim pro के बारे में इतना ही। फिर भी अगर आप लोगों का मन में कुछ सवाल है तो नीचे आप लोग कमेंट करके जरूर से बताइएगा। बाकी इस चैनल पर पहली बार आ रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि हम इस चैनल पर ऐसे वीडियो डालते रहते हैं।